So hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बेल्ट्रॉन के जितने भी डाटा एंट्री ऑपरेटर हैं उन लोगों के यहाँ पे सैलरी के बारे में हम बात करने वाले हैं कि यहाँ पे जिन भी डिपार्टमेंट में वो काम करते हैं और उन लोगों का यहाँ पे सैलरी जो है किस प्रकार से उन लोगों को बनाना है, किस प्रकार से उन लोगों का यूटीआर नंबर जो जनरेट होता है, जिन किसी का भी यहाँ पे डाटा एंट्री ऑपरेटर का, चाहे वो अंचल में पदस्थापित हो या जिला में पदस्थापित हो, उन सभी का यहाँ पे जो है एक सी एफ एम एस के तरफ से जब बिल जनरेट किया जाता है तो उन लोगों को ट्रेजरी से पास होके एक यूटीआर नंबर दिया जाता है। फ्रेंड्स, उस यूटीआर नंबर को किस तरह से आप लोगों को सबमिट करना है और कब तक जो है यूटीआर नंबर सबमिट करने के कितने दिन के बाद आप लोगों का पेमेंट जो है वो आ जाता है, वो आज की इस वीडियो में पूरा कंप्लीट प्रोसेस हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि आप लोग यूटीआर नंबर को किस तरह से सबमिट करेंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को भी जरूर ऑन कर लें ताकि आप लोगों को ऐसी अपडेट लगातार मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे होता यह है कि जब भी आप लोग यहाँ पे बिल बनवाते हैं, चाहे वो अंचल से बिल बनाते हो या आप लोग जिला वाइज अपना बिल जो भी डिपार्टमेंट का बनाते हैं, अगर सी एफ एम एस के अंदर बिल बनता है तो उसका एक यूटीआर नंबर जनरेट किया जाता है। और जिन किसी का भी यहाँ पे ई आर पी पे नाम जो है चढ़ गया है और वो यूटीआर को सबमिट करना चाहते हैं तो उसको ये समझ नहीं आता है कि किस प्रकार से उस यूटीआर नंबर को यूज करना है, किस प्रकार से उस यूटीआर नंबर को सबमिट करना है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को उसका प्रोसेस बताने वाला हूं कि किस प्रकार से आप लोगों को यूटीआर सबमिट करना होगा। इसके लिए फ्रेंड्स, आप लोगों को कस्टमर लॉगिन का आईडी पासवर्ड होना चाहिए। अगर आप लोगों का जो नोडल पदाधिकारी होगा उसका एक आईडी और पासवर्ड होता है, वो आप लोगों को सबसे पहले अपने पास रखने होंगे। फ्रेंड्स, जैसे आप लोगों के पास आईडी पासवर्ड हो जाएगा, मिल जाएगा, तो आप लोगों को कस्टमर पोर्टल के बेल्ट्रॉन का जो कस्टमर पोर्टल है उस पर आ जाना है। जैसा कि आप लोग ये इंटरफेस देख सकते हैं, इस इंटरफेस के द्वारा यहाँ पे आप लोगों को यूजर नेम जो है मांगा जा रहा है और साथ ही साथ यहाँ पे आप लोगों को पासवर्ड मांगा जा रहा है। तो आप लोगों को यूजर नेम और पासवर्ड के साथ आप लोगों को सबसे पहले जैसे ही आप लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आप लोगों को दिखाई देगा, जहां से आप लोग अपना ऑनलाइन एब्सेंटी अपलोड करते हैं। नीचे आप लोगों को यहाँ पे दो ऑप्शंस दिए जा रहे हैं, एक आप लोगों का होम का और दूसरा आप लोगों को मेन पावर का। तो आप लोगों को यहाँ पे मेन पावर वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आप लोगों के सामने आते हैं। इसमें से अगर आप लोग अपना यूटीआर सबमिट करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप लोगों को कस्टमर इनवॉइस पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग कस्टमर इनवॉइस पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से आप लोगों का ये ओपन हो जाएगा। ओपन होने के साथ यहाँ पे आप लोगों को नीचे जो भी आप लोगों ने मंथ का एब्सेंटी अपलोड किया होगा वो आप लोगों को यहाँ पे शो हो जाएगा। शो होने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आप लोगों को साइड में आ जाना है और यहाँ पे आप लोगों को एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, जैसा कि आप सभी देख सकते हैं प्रीव्यू का। यहाँ पे आप लोगों को इस पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से ये ओपन हो जाता है। यहाँ पे कुछ बेसिक डिटेल्स मैं हाइड करके रखा हुआ हूँ, तो इसको आप लोगों को इग्नोर करना है। नीचे आप लोगों को स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि कस्टमर पेमेंट डिटेल्स यहाँ पे आप लोगों का इस प्रकार से आ जाता है। तो यहाँ पे मैं बारी बारी से आप लोगों को बता देता हूँ कि किस प्रकार से आप लोगों को क्या क्या ऑप्शंस को सेलेक्ट करना है। जब आप लोगों को अंचल के द्वारा बिल होकर ट्रेजरी से पास हो जाता है तो आप लोगों को एक यूटीआर नंबर मिल जाएगा। यूटीआर नंबर आप लोग कहीं नोट कर लेंगे। और यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों को इनवॉइस पेमेंट स्टेटस, जो कि आप लोगों का पेमेंट प्रोसीड पहले नहीं रहेगा, आप लोगों को सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे आप लोगों को पेमेंट प्रोसीड सेलेक्ट करना है। दूसरा है आप लोगों को मोड ऑफ पेमेंट्स, यहाँ पे आप लोगों को ट्रांसफर टू बैंक को सेलेक्ट करना है। तीसरा जो है आप लोगों का बैंक का नाम, जो कि यहाँ पे इंडियन ओवरसीज बैंक का जो अकाउंट नंबर है बेल्ट्रॉन का, वो आप लोगों को ऑटोमेटिक डिडक्ट कर लिया जाएगा। साथ ही साथ आप लोग जैसे ही नीचे बैंक अकाउंट नंबर पे क्लिक करेंगे तो आप लोगों का यहाँ पे जो है कुछ इस प्रकार से जो है बैंक अकाउंट नंबर भी आप लोगों का यहाँ पे शो कर दिया जाएगा। तो आप लोगों को यहाँ पे मोड ऑफ पेमेंट में नेट और नेफ्ट और आईएमपीएस का दो ऑप्शंस आप लोगों को देखने को मिलेंगे। आप लोगों को सिंपली यहाँ पे नेफ्ट कर लेना है। बैंक यूटीआर नंबर ये जो है आप लोगों को अच्छे से डालना है। आप लोगों को जो ट्रेजरी से पास होने के बाद एक यूटीआर नंबर जनरेट होता है वो आप लोगों को सही सही यूटीआर यहाँ पे सबमिट करना है। उसके बाद आप लोगों का जो यूटीआर जनरेट हुआ वो कितने अमाउंट का जनरेट हुआ है वो आप लोगों को यहाँ पे जो है टाइप करना है और साथ ही साथ आप लोगों का यहाँ पे यूटीआर का बैलेंस भी दिख जाएगा। अगर आप लोगों का ये इनवॉइस पच्चीस हज़ार का है और अगर अगर आप लोगों का जो है यहाँ पे यूटीआर एक लाख का जनरेट किया गया है तो आप लोगों का जो टोटल रेस्ट बैलेंस होगा वो आप लोगों को यहाँ पे शो हो जाएगा। आप लोग यहाँ पे उतना ही अमाउंट टाइप करेंगे जितना आप लोगों का इनवॉइस होगा और यहाँ पे आप लोगों का जो है यहाँ पे जो भी बैलेंस बचेगा वो आप लोगों का यहाँ पे शो हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोगों का यूटीआर का कब आप लोगों का यूटीआर जनरेट हुआ है वो आप लोगों को यहाँ पे सेलेक्ट करना है। आप लोगों को यहाँ पे जैसे आप लोग डेट सेलेक्ट करेंगे उसके बाद ये जो है आप लोगों का जो भी इनवॉइस में जितना अमाउंट होगा वो ऑटोमेटिक यहाँ पे आप लोगों का डिडक्ट रहेगा। उसके बाद आप चाहे तो आप लोग कमेंट्स में कुछ भी अपना जो भी आप लोग रिमार्क्स टाइप करना चाहे कर सकते हैं। नीचे आप लोगों को यहाँ पे फ्रेंड्स एक ऑप्शन मिल जाता है सबमिट करने का, आप लोगों को सबमिट कर देना है। जैसे ही आप लोग यूटीआर सबमिट करेंगे तो ये सारी डिटेल्स आप लोगों का जो है डिसेबल कर दिया जाएगा। उसके बाद इसमें किसी भी प्रकार का आप चेंज नहीं कर पाएंगे। तो जिसे ही आप लोग यूटीआर सबमिट करते हैं उसके जो है आप लोगों को सेवन टू टेन डेज के बाद जो है आप लोगों का सात से दस दिनों के बाद जो है आप लोगों का पेमेंट आपके अकाउंट नंबर में भेज दिया जाता है। अगर आप लोगों के पास जो है ज़्यादा समय लग जाता है पेमेंट में तो आप उर्मिला को कांटेक्ट कर सकते हैं, उसके द्वारा आप लोगों का पेमेंट प्रोसीड कर दिया जाएगा और जल्दी आप लोगों के बैंक अकाउंट जो भी आप लोग दिए होंगे उसमें ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। जिस किसी का भी फर्स्ट पेमेंट जो है रिलीज किया जाता है उसमें थोड़ा टाइम लग सकता है, मे बी सेवन से सात से पंद्रह दिनों का आप लोगों का जो है यहाँ पे समय लग सकता है। तो आप लोगों को घबराने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। ये मैं बिल प्रोसेस जो बताया हूँ आप लोगों को, ये जो है आप लोगों को खास करके उसके लिए है जिसका ऑनलाइन एब्सेंटी अपलोड होता है और ऑनलाइन जो आप लोगों का पेमेंट जो यूटीआर जनरेट के माध्यम से जो पेमेंट आप लोगों का प्रोसीड किया जाता है उसके लिए सारी प्रोसेस मैंने बताई है।
अब जिनका कि ईआरपी पे नाम नहीं चढ़ा है, अगर उसका भी कोई आप लोग प्रोसेस समझना चाहते हैं कि किस तरह से आप लोगों को यूटीआर जनरेट करना है और किस तरह से आप लोगों को फॉरवर्डिंग लेटर बना के बेल्ट्रॉन को भेजना है, उसके बारे में भी हम नेक्स्ट वीडियो आप लोगों को यहाँ पे अपलोड कर देंगे, जिससे आप लोगों को बहुत ही सहायता होगी अपने पेमेंट प्रोसेस को कंप्लीट करने में। सो, दोस्तों आप लोगों को अगर इससे रिलेटेड जितनी भी परेशानी हो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, हम उस पर प्रॉपर वीडियो आप लोगों को बना के प्रोवाइड कर देंगे। सो आई होप कि अब आप लोगों को किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं होगी यूटीआर जनरेट होने के बाद पेमेंट प्रोसेस कंप्लीट करने के लिए। अगर आप लोगों को फिर भी कोई भी प्रकार की परेशानी होती है तो आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक है, आप हमें मैसेज कर सकते हैं, हम आप लोगों को कंप्लीटली जो भी जानकारी होगा वो आप लोगों को प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने फ्रेंड के साथ सारे ग्रुप में इस वीडियो को शेयर करें, ताकि आप लोगों को जितने भी आप लोगों के साथी हैं सभी को इस पेमेंट प्रोसेस के बारे में पता चल सके। तो मिलते हैं फिर से किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।